भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जो दूसरी बार भारत सरकार बनी है, उसके जो पहले 100 दिन हैं, उस 100 दिन की प्रगति, उन 100 दिन की जो लोगों के बीच जनसंवाद के साथ साथ विकास की गंगा बही हो, चाहे वो बहुत सारे कड़े और बड़े निर्णय हुए हों, ऐसे अवसर पर उन 100 दिनों का लेखा जोखा सामने प्रस्तुत करते हुए मुझे गौरव महसूस हो रहा है कि इस क्षण में हमारे प्रदेश के भारतीय जनता पार्टी के हमारे प्रभारी श्याम जाजू जी राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं, प्रदेश सरकार के मंत्री श्री धन सिंह जी और सभी जनप्रतिनिधि और पदाधिकारीगण सभी उपस्थित हैं। मैं पत्रकार भाई और बहनों का अभिनंदन कर रहा हूं। मुझे लगता है कि देश के 70 वर्षों की आज़ादी के इतिहास में ये पहला ऐसा अवसर हुआ होगा कि किसी सरकार ने 100 दिन के अंदर इतने बड़े फैसले लिए हों जो न केवल देश और दुनिया में चर्चित हुए हों, न केवल योजनाओं के पक्ष में हुए हों, न केवल कानून बने हों, बल्कि जिसने भूगोल भी बदल दिया हो। ऐसा निर्णय, इस तरीके के फैसले ये 100 दिन के अंदर हैं। कभी भी कोई सरकार जब काम करती है तो आज तक लगभग ये आरोप लगते रहे सरकारों पर कि जब सरकार के 3-4 वर्ष पूरे हो जाते हैं तब अंतिम वर्ष के रूप में वो अपनी पिटारा खोलते हैं। इस अफवाह को, इस धारणा को आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने पूरी ताकत के साथ तोड़ा है और उनकी सरकार ने पहले ही दिन से, हमारे प्रधानमंत्री जी ने पहले ही दिन से, जिस दिन सरकार बनी उसके चंद मिनटों के अंदर से ये अभियान शुरू हो गए थे, देश के निर्माण के अभियान शुरू हो गए थे। और मैं समझता हूं कि दर्जनों दर्जनों जितने विधेयक पारित हुए हैं इन 100 दिन के अंदर, राज्यसभा और लोकसभा के अंदर जितने भी कानून पास हुए हैं, कुछ सर्वसम्मति से हुए हैं और कुछ 2/3 बहुमत से हुए हैं, वो भी देश के इतिहास में पहली बार उन्होंने एक अपना अलग इतिहास रचा है। चाहे वो धारा 370 का विषय हो, धारा 370 और 35 a इस देश का बच्चा बच्चा भी महसूस करता था कि आखिर एक देश के अंदर दो निशान, दो प्रधान, दो विधान क्यों हो, क्यों देश एक नहीं रह सकता है। किसी भी देशभक्त के मन में ये छटपटाहट होती थी और मैं समझता हूँ देश की आज़ादी के बाद 70 वर्षों के बाद उस छटपटाहट को यदि मूर्त रूप दिया है और व्यवस्थित तरीके से किया है, jammu kashmir लोगों के हक में किया है, देश की एकता और अखंडता के लिए किया है, तो हमारे प्रधानमंत्री, यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में, हमारे यशस्वी गृह मंत्री अमित शाह जी के कुशल व्यक्तित्व और एक एक मिनट एक एक चीज़ को जिस तरीके से उन्होंने संयोजित किया है, आज jammu kashmir के अंदर अब लोगों को महसूस होता है कि हाँ, आज उनको आज़ादी मिली है। चंद लोगों के हाथों में वो jammu kashmir ऐसा गुलाम सा हो गया था, वहाँ का व्यक्ति छटपटा रहा था, देश के कानूनों का उनको लाभ नहीं मिल रहा था। ये 370 हटने से, 35 ए रद्द होने से वहाँ का जो जनजीवन है अब उसको तमाम प्रकार की सुविधाएं मिलेंगी।